दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel educationmeet में। दोस्तों Accounts Basic यानी Class 11th के कुछ वीडियो मैंने स्टार्टिंग में अपलोड किए थे, उसके बाद मैंने वो वीडियोस अपलोड नहीं किए। ये जो आपको दिख रहा है ये कुछ वीडियोस हैं जो काफ़ी पहले मैंने अपलोड किए थे। तो ये लास्ट वीडियो जो है मैंने अपलोड किया था वो था दोस्तों कि Journal Entries कैसे की जाए, जर्नल एंट्री करना सीखे मात्र 6 मिनट में। ये जो वीडियो आप थंबनेल देख रहे हैं ये वाला वीडियो मैंने अपलोड किया था, इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। आज से हम इसके आगे से बात करने वाले हैं Accounts Basic का पार्ट, ठीक है, Accounts Basic. तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो। तो दोस्तों मैं बता चुका हूं कि Debit Credit क्या होता है, इसके रूल्स क्या-क्या होते हैं, और दोस्तों जनरल क्या होता है, इसका फॉर्मेट क्या होता है, इसके बारे में दोस्तों मैंने आपको पहले बताया था और कुछ एक Journal Entries भी बताई थी। तो आज कुछ और Journal Entries हम सीखने वाले हैं। जैसे, जैसे दोस्तों यदि सबसे पहले बात करें जनरल के फॉर्मेट की, तो मैंने आपको बताया था, ये देखिए आप, डेट आती है इसमें पहले, फिर पर्टिकुलर्स आते हैं, फिर एल एफ यानी लेजर फोलियो जो पेज नंबर होती है एंट्री की वो आता है, इसके अलावा Debit and Credit आता है। ये एक जनरल का सिंपल सा फॉर्मेट होता है। और दोस्तों ये कुछ मैंने एंट्रीज बताई थी, जैसे, जैसे सबसे पहले कोई भी किसी भी बिजनेस में क्या होता है कि कैपिटल लगाई जाती है, पूंजी लगाई जाती है, किसी भी व्यापार में पहले पैसा लगाया जाता है। तो पैसा लगाने की एंट्री क्या होती है, ये मैंने बताई है दोस्तों आपको, क्या बताइए, cash account debit to capital account, cash account debit to capital account, मतलब व्यापार में पैसा आ रहा है, ठीक है। और आने वाले को दोस्तों हम क्या करते हैं, Debit करते हैं और जाने वाले को Credit करते हैं। तो व्यापार में हमारे पैसा आ रहा है तो cash account debit to capital account. ये एंट्री दोस्तों मैं बता चुका हूँ, ये जो आप देख रहे हैं इसमें लास्ट वीडियो, इसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, ठीक है। इसके अलावा मैंने एक दो एंट्री दोस्तों और बताई थी, जैसे हम कोई माल परचेज करते हैं, कैश का, कैश से परचेज कर रहे हैं, ठीक है, तो क्या होती है दोस्तों कि purchase account debit to cash account. यहाँ पर दोस्तों परचेज हमारा माल है और कैश है जो कि हमारे व्यापार से जा रहा है। मैंने क्या बोला, आने वाले को Debit करो, माल हमारे पास आ रहा है तो हम Debit कर रहे हैं, और जा क्या रहा है हमारे पास से कैश, इसलिए हम उसको Credit कर रहे हैं। तो आने वाले को Debit करो, जाने वाले को Credit करो, तो purchase account debit to cash account. अब आप बोलोगे दोस्तों कि यदि हमने उधार माल खरीदा तो क्या करें, उधार माल की भी सिंपल सी एंट्री, परचेज अकाउंट Debit, वहां पर कैश, तो कैश लिख रहे थे और यहाँ पर उधार माल परचेज कर रहे हैं, तो जिससे भी उधार माल खरीदो, जिससे भी उधार माल खरीदो उसका नाम लिख दो,
जैसे purchase account debit to ABC company.
या फिर जो भी नाम हो उस कंपनी का, ठीक है। इसके अलावा सेल्स की भी यही एंट्री होती है। सेल्स में क्या होता है, हमारे पास से माल जाता है, सेल्स में हमारे पास से माल जाता है और हमारे पास क्या आता है, या तो पैसा आएगा या फिर हम उधार माल बेचेंगे। तो पैसे वाली एंट्री, मतलब जब हम नगद माल बेच रहे हैं तो उसकी एंट्री क्या होगी, Cash account debit to sales account, cash account debit to sales. यहाँ पर क्या है, पैसा हमारे पास आ रहा है तो आने वाले को डेबिट कर रहे हैं हम, और सेल्स जो है क्रेडिट होगी। यहाँ पर सेल्स का मतलब उससे है जो हमने माल बेचा, तो cash account debit to sales. और यदि इसी तरह जैसा पिछली एंट्री में किया, यदि हमने उधार सेल्स करी तो कैश की जगह हम उसका नाम लिख देंगे, जैसे ABC company account debit to sales account. तो ये तीन एंट्रियां जनरल एंट्रियां मैंने बताई थी उस वीडियो में, ठीक है। अब कुछ और एंट्रियां उसके आगे दोस्तों हम देखने वाले हैं। तो जैसे दोस्तों अगली एंट्री हमारी है, मान लीजिए आपने बैंक में पैसा जमा कराया बीस हज़ार रुपये का, बैंक में बीस हज़ार रुपये आपने जमा कराए, तो उसकी एंट्री क्या होगी? उसकी एंट्री क्या होगी? आपने व्यापार में से दिया और बैंक में जमा कराया, तो बैंक में तो पैसा आ रहा है आपके वहां से, बैंक में आ रहा है ना पैसा, तो बैंक पाने वाला हो गया, तो बैंक अकाउंट डेबिट, कैश हमारे व्यापार से जा रहा है तो to cash account, bank account debit to cash account, मतलब बैंक में तो बैलेंस बढ़ रहा है, कैश का कम हो रहा है, ठीक है। Bank account debit to cash account कितना, बीस हजार रुपये डेबिट में और बीस हजार रुपये क्रेडिट में, ये इसकी एंट्री होगी जब बैंक में पैसा जमा कराते हैं। इसी तरह दोस्तों ए ने बी से एक लाख रुपए का माल खरीदा और ऐसे बोला कि बोले भैया बीस हजार तो तू नगद ले ले, अस्सी हजार रुपये मैं तुझे बाद में दूंगा। ए ने बी से एक लाख रुपए का माल खरीदा, बीस हजार रुपये तो नगद दे दिए और अस्सी हज़ार रुपये बोले बाद में दूंगा। इसकी क्या एंट्री होगी? तो इसकी दोस्तों सिंपल सी एंट्री होगी, माल खरीदा अपन ने तो परचेज, माल मान लो कि फर्नीचर खरीदा अपन ने, ठीक है, माल को अपन फर्नीचर मान रहे हैं कि फर्नीचर अकाउंट डेबिट, क्योंकि आ रही है फर्नीचर अपने व्यापार में, तो furniture account debit to cash account. Cash कितना गया, बीस हज़ार रुपये, कितना गया है, बीस हज़ार रुपये कैश। अस्सी हज़ार रुपये की अपन उधारी खरीद रहे हैं, अस्सी हज़ार रुपये अपन उधारी कर रहे हैं ना, तो टू बीज अकाउंट, क्योंकि यहाँ बी से अपन खरीद रहे हैं, टू बीज अकाउंट कितना, अस्सी हज़ार रुपये, ठीक है। एक लाख का माल तो एक लाख तो आएगा फर्नीचर में, बीस हज़ार रुपये कैश गया तो वो कैश में आएगा, और बीस अकाउंट में कितना आएगा, अस्सी हज़ार रुपये, ठीक है। अब आप बोलोगे कि सर माल तो खरीद लिया ए ने बी से अस्सी हज़ार का, लेकिन एक ना एक दिन तो वो चुकाएगा ना उसको, भाई एक ना एक दिन तो चुकाना है। तो मान लो जब अपन चुका रहे हैं उसको, जब चुका रहे हैं तब पाने वाला कौन बनेगा, पैसा किसको मिलने वाला है, बी को मिलने वाला है, जा रहा कहाँ से, अपने यहाँ से, तो पाने वाले को डेबिट करते हैं, यानी B's account debit to cash या फिर बैंक, यदि कैश दिया है तो कैश से, वो चेक दिया है तो बैंक अकाउंट लिख देंगे, ठीक है। तो बी पाने वाला कितना लिखेंगे, अस्सी हज़ार रुपये, टू कैश अकाउंट अस्सी हज़ार रुपये। तो इस तरह से इसकी एंट्री पूरी हो जाएगी। यही चीज़ दोस्तों हम सेल्स में भी कर सकते हैं। जैसे मान लो पचास हज़ार का माल हमने बेचा, जिसमें से दस हज़ार का नगद बेचा जबकि चालीस हज़ार का उधार बेचा, ठीक है।
मान लो आपने बेचा है, मशीन बेची है कोई, तो आपको दस हज़ार तो नगद मिल गए और चालीस हज़ार रुपये बाद में उधारी आपने बेची, उधारी करी है, ठीक है। तो उसकी एंट्री क्या होगी, अपने पास कैश कितना आ रहा है, दस हज़ार रुपये, तो कैश अकाउंट डेबिट, मान लो आपने बी को ही बेची है,
तो cash account debit B's account debit to machinery account.
to machinery account, machinery जा रही है, जाने वाले को क्रेडिट करते हैं। अपने पास क्या आ रहा है, कैश आ रहा है, तो कैश में तो लिखेंगे दस हज़ार, मशीनरी में लिखेंगे पचास हज़ार, बाकी का चालीस हज़ार किसके अकाउंट में, बी के अकाउंट में, कि बोले भैया ये बी से उधारी है, ये कि बी इसको चुकाएगा चालीस हज़ार रुपये, ठीक है। तो B sorry cash account debit दस हज़ार रुपये, बीस अकाउंट डेबिट चालीस हज़ार रुपये, टू मशीनरी अकाउंट पचास हज़ार रुपये, ठीक है।
इसके अलावा दोस्तों मान लो कि आपने एक लाख रुपए का माल किसी चैरिटी में दे दिया, मतलब दान में दे दिया,
तो उसकी क्या एंट्री होगी, अपनी तरफ से क्या जा रहा है, माल जा रहा है, माल को क्या बोल सकते हैं अपन, परचेज बोल सकते हैं, या फिर माल का नाम लिखेंगे, ठीक है। मान लो आपने क्या था कि एक लाख रुपए की कोई आपकी बिल्डिंग थी, वो आपने चैरिटी में दे दी, वो आपने चैरिटी में दे दी, तो उसकी क्या एंट्री होगी, charity account debit to, charity account debit to land and building, charity account debit to land and building. अगर लैंड एंड बिल्डिंग ना लिखो तो इसकी जगह परचेज लिख लो, या फिर जिस जो भी आपने चैरिटी में दिया है उसका नाम, जाने वाले को क्रेडिट कर दिया अपन ने, लैंड एंड बिल्डिंग गई तो उसको क्रेडिट कर दिया और चैरिटी को debit, charity account debit to land and building account, ठीक है। इसके अलावा मान लो दोस्तों आपने दस हजार रुपये व्यक्तिगत, व्यक्तिगत खर्चे के लिए व्यापार से निकाले, आपने दस हजार रुपये अपने पर्सनल यूज के लिए निकाले दस हजार रुपये, ठीक है। तो व्यापार अलग है और आप अलग हो, व्यापार का अस्तित्व अलग होता है और आपका अस्तित्व अलग होता है, ठीक है। अगर व्यापार से आपने लिए तो आपकी जिम्मेदारी बनती है दोस्तों, आप व्यापार को वापस चुकाओ, ठीक है। तो जब आपने दस हजार रुपये निकाले उसकी एंट्री क्या होगी, ये निकालने को, पैसा निकालने को क्या बोलते हैं दोस्तों, ड्राइंग्स बोलते हैं, ठीक है। Drawings account debit to cash account, cash जा रहा है व्यापार में से जा रहा है ना, आपके पास तो आ रहा है, लेकिन दोस्तों यहां पर हम व्यापार की एंट्री कर रहे हैं, ना कि आपकी पर्सनल एंट्री। यहां पर व्यापार से पैसा जा रहा है तो व्यापार से जाने वाले को क्रेडिट करते हैं हम, तो drawings account debit to cash account. व्यापार से पैसा गया आपके पास आया मान लिया, लेकिन आपका दोस्तों अस्तित्व अलग है और व्यापार का अस्तित्व अलग है, ठीक है। तो ड्राइंग्स अकाउंट में दस हज़ार रुपये और कैश अकाउंट में दस हज़ार रुपये। तो ये कुछ दोस्तों एंट्रीज थी जो नॉर्मली एकदम बेसिक चीज़ें हैं, ये एंट्री है तो हर अकाउंट्स पढ़ने वाले स्टूडेंट्स को आनी ही चाहिए।
अगर आप ये समझ लेंगे, समझ समझ के एंट्रियों को पढ़ेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली। इसके अलावा दोस्तों जीएसटी के अंतर्गत कैसी एंट्री होती है वो भी हम पढ़ने वाले आगे, और सारी बहुत सी सारी चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं, लेजर भी पढ़ने वाले हैं, बहुत सारी चीज़ें पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन ये जो एंट्री है, पहले यदि आपने वीडियो नहीं देखे कि Debit Credit क्या होता है, इसके रूल्स क्या होते हैं, और जनरल एंट्री के जो पहले वीडियो है वो ना देखें तो पहले आप वो देख के आएँ। मैंने पाँच छः वीडियो बना रखे हैं, ये आप सारे वीडियो देख के आएँ और उसके बाद ये वाला वीडियो स्टार्ट करें, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो यदि पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। इसके अलावा दोस्तों आप हमारे Instagram पेज से या Facebook पेज से भी जुड़ सकते हैं।